नमस्कार और आपका स्वागत है द दूसरा शो में। और आज हम थोड़ा सा प्रिडिक्शन कर लेंगे Sharjah Warriors और MI Emirates के मैच के बारे में जो ILT20 2024 में खेला जाएगा। मेरे साथ है मेरे दोस्त यश पाठक। ILT20 2024 का सीजन तो बढ़िया चल रहा है,
कमाल का चल रहा है। दोनों ही टीमें अब तक तो ठीक ठाक खेली है, लेकिन उम्मीद ज़्यादा है इन दोनों टीमों से। अगर स्क्वाड्स देखेंगे दोनों की बाद में हम तो समझ जाएंगे कि कितनी क्वालिटी है इन दोनों टीमों में।
जी एग्जैक्टली। और सबसे पहले हम देखेंगे Sharjah Warriors की स्क्वाड। और यहाँ लग रहा था पहले मैच के बाद कि सिर्फ उनके मेन तीन चार बल्लेबाज हैं, मगर पिछले मुकाबले में चलो उनके बैटिंग लाइनअप और गे-, गेंदबाजी ने भी डिलीवर कर लिया। कैसे देखते हैं आप इस पूरे स्क्वाड को?
देखिए, टीम में बहुत अच्छी डेप्थ है, मुझे लगता है हर पोजीशन में इनके पास अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं। आप चाहे ओपनिंग पेयर की बात करें, मिडिल ऑर्डर में आप कहें या फिर तेज़ गेंदबाजों की बात करें, क्वालिटी भरपूर है। लेकिन वही है कि आपके जब सीनियर प्लेयर्स लीड नहीं करते तो टीम में बहुत सारे इश्यूज होते हैं और वही होता आ रहा है इस टीम के साथ।
जी, और टॉम कोलर कैडमोर उन्हें कप्तान घोषित कर दिया गया है, युवा कप्तान है। और एक बार ज़रा हम देखें कि किन्होंने रन्स मारे। जॉनसन चार्ल्स अनुभवी, two time T twenty world cup winning batter, West Indies के 150 रन इन्होंने मारे हैं। पिछले मैच में सेंचुरी इन्होंने मिस कर दी। ऐसे लग रहा है टिपिकल जॉनसन चार्ल्स जो जगह बनाते हैं, बड़े हिट लगाते हैं, वैसे ही नजर आ रहे हैं।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल आपने सही कहा, ये बहुत बड़े खिलाड़ी है, अच्छे रन करने के लिए जाने जाते हैं। और स्ट्राइक रेट आप देखिए एक सौ अड़सठ से भी अधिक इनकी स्ट्राइक रेट है राइट now. और सरप्राइजिंग बात यह है कि जो डिफरेंस है बाकी प्लेयर्स का, like that is very contrasting to me.
हाँ,
दो इनिंग्स हो चुके हैं, मतलब ये तीसरा मैच खेलने वाले हैं, ये दो मैचेस में किसी ने भी पचास से ज़्यादा नहीं बनाई। ये अकेले खिलाड़ी है जो कमान लेकर बैठे टीम की अपने कंधों पर। क्या ऐसा ही चलते रहेगा या फिर Tom Kohler Cadmore, Basil Hameed, Guptill जैसे अनुभवी खिलाड़ी इसमें और आगे नाम करेंगे?
नहीं करना ही पड़ेगा।
बिल्कुल,
मार्टिन गप्टिल खास करके, जो कि अभी इतनी अन-, अन-, उन्हें न्यूजीलैंड के लिए पिक नहीं किया जाता, तो ये t20 लीग्स में उनका प्रदर्शन रहता है। एक बार जरा हम गेंदबाजी पर भी ध्यान दें।
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। बॉलर्स की अगर हम बात करें तो I think Theekshana ने बहुत ज़्यादा सबको इंप्रेस किया है उनके अनुभव से, उनके क्वालिटी से। Chris Woakes as always has been one of the best bowlers in any team that he plays. Daniel Sams भी सरप्राइजिंगली अच्छे कर चुके हैं परफॉर्म, लेकिन तीक्षणा की सराहना करनी होगी जिस तरह उन्होंने परफॉर्म किया है अब तक इस पूरे टूर्नामेंट में। उन्होंने दोनों मैचेस में इकोनॉमिकली गेंदबाजी की है। आप इकोनॉमी रेट भी देखिए जब वो बॉलिंग करते हैं, he bowls with the new ball, he bowls in the middle overs. उनके पास वो वैरायटी, क्वालिटी, सब चीज़ का भंडार भरा हुआ है। एंड I think उनकी गेंदबाजी मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है निषाद, और as well as Chris Woakes की। Chris Woakes अगर अच्छी गेंदबाजी करते हैं टॉप ऑर्डर पर तो विकेट चटकाने में उनका हाथ बहुत तगड़ा रहता है।
जी, आपने बिल्कुल सही कहा। और महीश तीक्षणा ने एक मुकाबले में चार विकेट लिए थे, इंपैक्ट गेंदबाज है और उन पर इतनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। इसीलिए मेरा सवाल आपसे ये है कि आपको अगर तीन खिलाड़ी चूज करने हैं कि इनमें से कौन ऐसे इक्के रहेंगे Sharjah Warriors के लिए, आपके कौन से सिलेक्शंस होंगे?
देखिए, सबसे पहले तो there is a no brainer कि जॉनसन चार्ल्स ही रहेंगे, क्योंकि उन्होंने अब तक दो मैचेस में कंसिस्टेंटली परफॉर्म किया। इनफैक्ट टॉप स्कोरर भी है इस टूर्नामेंट के, तो he is my first pick, no brainer. Second है Maheesh Theekshana, obviously another T twenty you know superstar in the making. और तीसरे जो खिलाड़ी जिनको मैं चूज करूंगा वो है टॉम कोलर कैडमोर। कैप्टन है, न्यू रोल है उनका, थोड़े से प्रेशर में जरूर होंगे ये सिचुएशन में, उनको ज़्यादा डाला नहीं गया एज अ कैप्टन, उन्होंने ज़्यादा लीड नहीं किया है फ्रेंचाइज को, पर अब जब कर रहे हैं मुझे लगता है उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी भरपूर है और वो उस पर खरे उतरेंगे।
जी, और मैं आपसे सहमत हूँ क्योंकि मेरे भी अगर सिलेक्शंस देखें तो ये तीन ही है, Tom Kohler Cadmore, Johnson Charles और महीश तीक्षणा।
राइट।
अगर Sharjah Warriors को अच्छा करना है तो इन तीन खिलाड़ियों पर ही मेरे ख्याल से फोकस रहेगा। और इनके सामने जो टीम खेल रही है उन्होंने अच्छी cricket खेली है इस प्रतियोगिता में, और वो है MI Emirates. निकोलस पूरान इनके कप्तान है, अनुभव इनके पास Dwayne Bravo के रूप में है, कोरी एंडरसन भी है, कायरन पोलार्ड अभी तक इस प्रतियोगिता में आए नहीं है, मगर अंबती रायडू उनका भी होना एक बड़ी बात है इस टीम के लिए।
एब्सोल्युटली, और हमने देखा कि पिछले मुकाबले में अबू धाबी नाइट राइडर्स के खिलाफ कैसे उन्हें सौ रन के अंदर ऑल आउट कर दिया और फटाक से आठ नौ ओवर में वो मैच चेज भी कर लिया। उसमें निकोलस पूरन ने कमाल की धुआंधार बल्लेबाजी की थी। एंड I think ये टीम बहुत वेल बैलेंस्ड है। आप देख सकते हैं फजल हक फारूकी, ट्रेंट बोल्ट, जहूर खान, अकील हुसैन, ये इनकी बॉलिंग लाइनअप है। They've got all the experience. और बैटिंग में भी इनके बहुत तगड़े खिलाड़ी है सारे। आपने जैसा पहले बताया कि निकोलस पूरन जो है ये इनके कप्तान है, he has to play that role of you know the most important batter. और इस टूर्नामेंट में अब तक तो उन्होंने बहुत भरपूर किया है वो।
जी, आपने निकोलस पूरान की बात की, वसीम मोहम्मद भी एक बहुत क्रूशल खिलाड़ी है, बड़े हिट लगाते हैं, obviously the leading six hitter in international cricket last year overall, यानी कि बड़े नामों को इन्होंने पीछे छोड़ दिया।
wow,
फिर टिम डेविड, देखिए उनका एक रोल जो है बहुत आ, बहुत आसान है समझना, निभाना मुश्किल है, अंत में आके बड़े हिट लगाने हैं।
बिल्कुल
So lot of batting options, Andre Fletcher's also there, Ambati Rayudu हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो कभी भी अच्छे फॉर्म में आ सकते हैं, एक डिसेंट पारी ज़रूर उन्होंने खेली। तो ये रहे इनके बल्लेबाज। गेंदबाजी पर अगर ध्यान दें तो MI Emirates के पास भी कुछ ऐसे गेंदबाज हैं जिन्होंने अपना छाप इस प्रतियोगिता पर छोड़ा है, जैसे कि Trent Boult. Trent Boult आप देखें तो सात विकेट उन्होंने लिए तीन मुकाबलों में और बढ़िया गेंदबाजी, क्योंकि इकोनॉमी 6.3 की एक मैच में थोड़ा स्ट्रगल किया, बट ओवरऑल लाजवाब।
एब्सोल्युटली कमाल की गेंदबाजी की इन्होंने। आप देखिए रन्स पर विकेट और बॉल्स पर विकेट, दस गेंदों में लगभग विकेट निकालते हैं और टॉप विकेट टेकर है इस टूर्नामेंट के एज ऑफ now. मैं जितना जानता हूँ सात विकेट इनके नाम है, थ्री फॉर फोर्टीन इनका सर्वाधिक है, जो पिछले ही मैच में अबू धाबी नाइट राइडर्स के खिलाफ इन्होंने किया था। कंसिस्टेंटली अच्छे एरियाज में गेंदबाजी करने के लिए मशहूर है और इतने सालों से ये करते आ रहे हैं, तो आई फील आई फील ये ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है इस टीम में।
जी, और देखिए यहाँ पे ना ऐसे लगता है लेफ्ट आर्मर्स की बौछार है, क्योंकि इनके साथ है फजल हक फरूकी। फजल हक फरूकी ने Gulf Giants वाले मुकाबले में दो लगातार विकेट लिए थे पावर प्ले में। इनका अब तक का सबसे सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन चार विकेट है 25 रनों के लिए इस ILT20 में। इनकी इकोनॉमी बोल्ट से तो ज्यादा है मगर स्ट्राइक बॉलर है, विकेट्स आपको ये देते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल विकेट निकाल कर देते हैं और इनकी खासियत यह है कि ये नई गेंद के साथ अच्छा तो डालते ही हैं, ओल्ड बॉल में भी ये काफ़ी इफेक्टिव रहते हैं, दोनों तरफ स्विंग करवाने की काबिलियत रखते हैं। इनका रोल भी इस टीम में थोड़ा सा मुझे लगता था पहले अनश्योर है, लेकिन पिछले मैच में देखकर मैं समझ चुका हूँ कि इनको एज ऐसा बॉलर लिया है कि ये कभी भी आके बॉलिंग कर सकते हैं।
सर जी, और देखिए ये ट्रेंट बोल्ट की तरह इतने तेज नहीं, इनकी अलग गेंदबाजी है, ये थोड़ी स्किडी सी गेंदबाजी करते हैं, इतने लंबे कद के भी नहीं है, बट वेरी इफेक्टिव। तो इसीलिए MI Emirates के जो गेंदबाज है इन्होंने एज अ टीम प्रदर्शन किया, खास करके जब इस टीम ने अबू धाबी नाइट राइडर्स के सामने प्रदर्शन किया था। और अगर हम वापस Dwayne Bravo की बात करें जो कि इतने एक्सपीरियंस्ड खिलाड़ी है, इनफैक्ट t20 cricket के सबसे एक्सपीरियंस, इनफैक्ट सबसे लीडिंग विकेट टेकर है, उन्होंने 619 620 कुछ ऐसे विकेट लिए हैं। ये उनका ILT20 में रिकॉर्ड है। इकोनॉमी 8.1 की है। सवाल बस आपसे एक है यश की कभी-कभी लगता है अब ये बस स्लोअर बॉल स्लोअर बॉल डालते हैं और फिर वो उनका वेरिएशन वो एक तेज वाली आती है वो है।
बिल्कुल बिल्कुल, और आई थिंक वो खुद को अनप्रिडिक्टेबल बनाने की कोशिश करते हैं जितना भी हो सकता है, और उन्होंने काफ़ी विकेट निकाले हैं। आप कोई भी कंडीशन में देखिए, हर फ्रेंचाइज में वो cricket खेल चुके हैं, लगभग हर वर्ल्ड में जो भी फ्रेंचाइजेज है बड़े बड़े वहाँ खेल चुके हैं एंड वहाँ भी सक्सेसफुल काफ़ी हुए हैं। तो आई थिंक इधर भी इनका जो रोल है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, इनकी जो परफॉर्मेंस है वो बहुत मैटर करेगी अगर MI Emirates को इस टूर्नामेंट में प्रभाव छोड़ना है तो।
जी, और प्रभाव की हम जब बात कर रहे हैं तो अगर MI Emirates के आपको तीन खिलाड़ी चूज करने हैं, मुश्किल है ना, बट तभी भी।
उफ, डिफिकल्ट है यार ये, बहुत बहुत डिफिकल्ट। बट बट अगर अगर मेरे को एक्चुअली चूज़ करने कहा जाए तो मैं कुसल परेरा को चूज़ करूंगा MI Emirates के लिए, बिकॉज उन्होंने लास्ट मैच भी अच्छा खेला था।
हम्म, ओके, इंटरेस्टिंग
Nicholas Pooran obviously he is a no brainer, और ट्रेंट बोल्ट, ये मेरे तीन चॉइसेस रहेंगे।
जी, ठीक है। मेरे तीन चॉइस है वसीम मोहम्मद और निकोलस पूरन और तीसरे है ट्रेंट बोल्ट। ये मेरे तीन चॉइसेस है। मगर दोस्तों आपको क्या लगता है, पहले यश तो हमें बताएंगे कि इन्हें क्या लगता है इन टर्म्स ऑफ इन दोनों टीम्स के बीच में कौन जीतेगा।
uh, मुझे लग रहा है MI Emirates मैच जीत जाएगा क्योंकि उनका बैलेंस मुझे बेटर लग रहा है थोड़ा। Sharjah Warriors की मैंने स्कोरिंग रेट जो देखी बैट्समैन की, तो सब में से एक ही बैटर है जो एक्स्ट्रॉर्डिनरी परफॉर्म कर रहा है, बाकी सब में अभी वो करना बाकी है।
हम्म
लेकिन उसी को मद्देनजर रखते हुए I would go for MI Emirates.
जी, मुझे भी लगता है MI Emirates ये मुकाबला जीतेंगे। मगर आपको क्या लगता है हमें बताइए कि आपके हिसाब से वो तीन तीन खिलाड़ी दोनों टीम में कौन से हैं जिन पर आपकी नजरें हैं। साथ ही साथ बताइए कि आपको लगता है कि कौन जीतेंगे। तो Digital 2 Sports पर ILT20 2024 की live ball by ball commentary आप देखते रहिएगा। Subscribe to Digital 2 Sports.